और आज हम आपको बताएंगे कैसे सफेध होते हुए बालू को घरेले उपाये के द्वारा ताला किया जाएं समय के साथ-साथ बालू का सफेध होना एक आम बात है जिसे हम और आप नहीं रोख सकते हैं लेकिन आजकल दूसरे कारूनों से भी बात सफेध होते हैं आजकल हमारा रहन सहन, पर्यावरन, खान पान और दिन चर्या किशोरा वस्था से ये बालू को सफेध करने लगे हैं तो आज़े देखते हैं कि कौन से वो घरेलो उपचार हैं जिन से हम घर बैठे हैं अपने बालू को सफेध होने से रोख सकते हैं आज़े कब दही में चुटकी भर काला नमक मिलाकर उसमें एक चमच निबू का रस मिलाएं और अपने बालों में लगाएं और इसे 15 मिनद बाद दूलें आप देखेंगे कि आपकी सफेध होते हुए बाल काले मिले लगें बेसन में दूर या दही से बालों को दूएं काफी हद तक फाइदा दिखेगा आमले का रस या तेल से मालिश करें सर पे या सूखें आमले को नारिल की तेल में डालकर उबालें तब तक जब तक कि आमला काला ना ऊचाओ फिर इस तेल को रात में सोने के पहले लगा लें और सुबा उठकर दोलें ऐसे सफेध हमें दो बार करें एक बड़ा चमच आमले का गूदा लेकर उसमें एक बड़ा चमच नीबू का रस मिलाएं और रात को सोने से पहले बालों पर लगाएं सुबा उठका दोले आपके सफे रोते बाल काले हो जाएंगे एक मुठी करी के पत्ते को नारियल के तेल में मिलाकर उबाले और जब तक इस पत्ते काले न हो जाए तब तक इसे उबालते रहें उबाले के बाद इसे छान ले और इस तेल का यूज़ करें इस तेल को बालों में 35-40 मिनट तक मसाज करें और पर धूलें ऐसा सब्ताहा में एक से दो बार करें आपको फर्क जरूर दिखेगा इसी तरह हिना की पत्तों को भी नारेल के तेल या सरसों के तेल में उबाल सकते हैं जब तक की पत्ते जल ना जाए और फिर इस तेल का प्रयोपी कर सकते हैं नारियल की तेल में तीन छोटे चमच नीपू का रस मिलाकर बालों को मसाज करें एक गंटे बाद दो लें ऐसा रोजाना करने से बाल काले होते हैं बालों की जड़ों में हाइड्रोजन पैराकसाइड के अधिक बनने के कालन हमारे बाल सफेद होने लगते हैं एक रिसर्च के अनुसार पजा चला है कि प्यास के रस को अगर हम अपने बालों में बालों की जड़ों में आदे से एक गंटे तक मसाज करते हैं और फिर दो लेते हैं तो इससे भी हमारे बाल काले होने लगते हैं कुछ ही सप्ता के अंतर दो छोटी चमच काली चाय की पत्ती को एक कप पानी में बॉल करें और फिर इसमें एक छोटा चमच नमक मिला लें इस पानी से बालों को दुएं और 20-25 मिनिट बार ठंडे पानी से दुएं शैंपू ना करें सब्ताह में एक दू बार करने से आप देखेंगे आपके बालों को शांपू कर लें उसके बाद चौले के साफ का रस अपने बालों की जड़ों में लगाएं और मसाज करें और कुछ देर तक रहने दे, थोड़े देर बाद इसे दोले आप देखेंगे कि आपके बालू का नेचुरल कलर वापस आ जाएगा और आपके बाद समय से पहले सफिद भी नहीं दे रोजाना एक चमज काले तिल का सेवन करें और साथी साथ तिल के तेल का प्रयोग अपने बालू में करें चाइनीज मेडिसिन में काले तिल का प्रयोग बालू के लिए काफी लापकारी बताया गया तो दोस्तो हमें उमीद है कि आप छोटे छोटे घर्यों नुसके जरूर अपनाएगे और अपनी कमेंट्स भी हमें देंगे तो इसी के साथ ही सप्रेट बालों को काला कैसे करें इस विशेर पर बनाएं स्पेशल वीडियो यही समाथ होता है इसी तरह के और भी घरेलों उसके जानने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और हाँ अपनी दोस्तों और तामिली के साथ शेर करना न बोले दोस्तों गर्मों के शुरू होते ही हमारी सबस्टे बड़ी और पहली समस्या होती है तोचा की समस्या Sun से निकलने वाले Ultra Violet किरने हमारे चेहरे को और हमारे तौचा को बहुत नुक्सान पहुचाते हैं जिसे हम Sun Taining भी कह सकते हैं इन किर्णों से हम अगर नहीं बचते हैं तो हमारी तौचा का रंग काला हो जाता है और हमारे चेहरे पर काले दाल धब्बे पढ़ जाते हैं संटैनिंग से बचने के लिए आपको भरपूर मात्रा में विटमिन C, यूप्त, फल और सबजियों का प्रयोग करना चाहिए और दिन में कम से कम 3-4 लिटर पानी भी है अगर आप धूप में जादा रहते हैं तो आपको मौसमी और नीपू का प्रयोग जरूर करना चाहिए तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कुछ ऐसे घरे लोग पाई जिन से संटैनिंग से बचा जा सकता है